दोस्तों स्वागत है elegant tutorial के यूट्यूब चैनल पर। आज के इस video में आप class 10th के ncert का chapter 5 arithmetic progression में ex 5.2 का question number 6 के सॉल्यूशंस को देखेंगे। इससे पहले आपको इसी एक्सरसाइज से question number 1 से लेकर के 5 तक का सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जा चुका है। question number 1 से लेकर के 5 तक का सॉल्यूशंस का लिंक हम इस video के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप चाहें तो वहां से देख सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए video को स्टार्ट करते हैं। question number 6 है, check whether minus one hundred fifty is a term of the AP eleven comma eight comma five comma two। ठीक है, तो यहाँ पर ap ये जो eleven comma eight comma five comma two है, तो इसी तरह से हम इसको आगे की ओर और लिखते जाएं तो क्या ये माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी इस ap सीरीज का कोई टर्म होगा, उसी को चेक करना है। तो यहाँ पर जैसे 11, तो 11 क्या है, फर्स्ट टर्म, तो हम यहाँ पर लिखते हैं a is equal to 11। D कितना, कॉमन डिफरेंस, तो कॉमन डिफरेंस क्या होगा, 8 माइनस 11, तो ये होगा माइनस थ्री। और ये जो माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी है तो हम यहाँ पर इसको लेट कर लेते हैं कि let minus one hundred fifty be the let minus one hundred fifty be the nth term of this AP। ठीक है, तो ए एन कितना, ए एन हो गया यहाँ पर माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी। ठीक है, n is equal to what, इसी n का हमको यहाँ पर वैल्यू फाइंड करना है। तो a n is equal to formula क्या आता है, a plus n minus one into d. ठीक है, तो ए एन है यहाँ पर हमको minus one hundred fifty, minus one hundred fifty is equal to a है यहाँ पर eleven, eleven plus n minus one और डी कितना फाइंड किए, तो डी फाइंड किए यहाँ पर माइनस थ्री। अब हम इसको सॉल्व कर देंगे, तो इस 11 को हम लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट करेंगे और सॉल्व करेंगे तो ये कितना होगा, ये हो जाएगा माइनस वन हंड्रेड सिक्सटी वन। ठीक है, equal to n minus one into minus three. फिर क्या करना है, तो n minus one is equal to क्या होगा, n minus one, therefore n minus one is equal to ये जो माइनस थ्री है ये क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा वन हंड्रेड सिक्सटी वन है ना, माइनस वन हंड्रेड सिक्सटी वन अब बाय माइनस थ्री, इसको हम डिवाइड कर देंगे तो 161 बाई थ्री और यहाँ पर n माइनस वन है तो n is equal to कितना, तो n is equal to 161 by three और प्लस वन। अब हम इसका एलसीएम लेते हैं तो ये होगा थ्री और ये 161 अब प्लस थ्री। तो इस तरह से जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आया 164 बाय थ्री। तो यहाँ से क्या पता चल रहा है कि n is equal to 164 by three आया, n is not an integer. ठीक है, ये जो नंबर ऑफ टर्म्स है वह कभी भी इंटीजर्स में नहीं आ सकता है। इसका मतलब क्या कि जो माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी है वह इस गिवन ap का टर्म नहीं है। तो नंबर ऑफ टर्म्स ये इंटीजर में ये कभी भी फ्रैक्शन में नहीं आ सकता। जैसे कि हम इसको कहेंगे ये फर्स्ट टर्म है, ये सेकेंड टर्म है, हम ऐसा बोल सकते हैं क्या कि इस दोनों के बीच में वन एंड हाफ टर्म है? नहीं है। तो उसी तरह से ये जो यहाँ पर फ्रैक्शन में आ गया तो माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी कभी भी इस ap का टर्म नहीं हो सकता है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो कृपया लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।